Hello students, तो आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूँ The wolves of cernogratz. ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। यूँ तो जो इंग्लिश के स्टोरीज़ होते हैं उनका कोई क्लास नहीं होता स्पेशली, बट आज मैं इसे with special reference to Gulmohar reader part 7 पढ़ाने जा रहा हूँ, जिसमें ये यूनिट 8 में दिया गया है। स्टोरी सभी बुक्स में एक होते हैं, बट इसमें कुछ वर्ड्स अलग-अलग पब्लिकेशन अपना अलग-अलग ये देती है। तो इसके, अ, अ, ऑथर हैं साकी। तो उसके बारे में सबसे पहले दिया गया है कि Saki was the pen name of British author Hector Hugh, इसको ध्यान से पढ़ेंगे, ह्यू मनरो, है ना। तो ये स्टोरी है, अ, उनका, अ, एक ब्रिटिश ऑथर का। तो उनका पेन नेम, पेन नेम होता है ना, बहुत सारे ऐसे हैं, जैसे हमारे पुराने एक्टर हैं बॉलीवुड के दिलीप कुमार साहब, उनका पे, अ, उनका पेन नेम है, ये, ये पेन नेम है, उनका ओरिजिनल नेम वो यूनुस खान है। इसी प्रकार से आपको अक्षय कुमार का कुछ राजीव करके ऐसे कुछ नाम है। तो ये सब पेन नेम होते हैं जो अपना किसी क्षेत्र में है, हैं तो अपना नेम ऐसा रख लेते हैं। Whose short stories remain very popular to the, uh, to, to this day, यानी उनकी शॉर्ट स्टोरी जो है बहुत पॉपुलर है आज तक भी, है ना। फॉर दियर विट, उनके विट यानी बुद्धिमत्ता की वजह से, उनके इंटेलिजेंस की वजह से, एंड शार्प कमेंट्स ऑन सोसाइटी, और जो सोसाइटी के लिए जो शार्प कमेंट्स वो देते थे उसके लिए, ठीक है। Uh, the lumber room and the open window are some of his, uh, other, uh, famous stories. तो उनके जो है कुछ अदर फेमस स्टोरीज जो है, uh, वो, uh, ये दो ऐसे नाम दिए गए हैं। तो चलिए अ, स्टोरी को शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले मैं बताना चाहूँगा ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग स्टोरी है, इसलिए आपका ये वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है। पहले मैं स्टोरीज़ को दो पार्ट में बनाता था, बट मैं देखता था सेकंड पार्ट आपको कई बार नहीं मिलते थे, इसलिए थोड़ा लंबा ही होगा। वैसे भी आप इंतज़ार नहीं कर पाएंगे, दूसरा वीडियो तो 2-3 दिन बाद ही बन पाएगा, एक वीडियो को बनाने में 2 से 3 दिन लग जाते हैं। तो, अ, क्योंकि मुझे और भी, अ, बहुत कुछ है, मैं गवर्नमेंट टीचर हूँ, इसके अलावा मेरे कोचिंग्स चलते हैं, मैं टाइपिंग करके नोट्स वगैरह अपने स्टूडेंट को देता हूँ, इन सब में टाइम बहुत कम मिलता है, इसलिए टाइम लग जाते हैं। एक बात, हमारी मेहनत को सफल करने के लिए आप वीडियो, इस वीडियो को अभी से लाइक कर दें, और यदि आप चैनल पर नए हैं या आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस प्रकार के Gulmohar reader part 7 and 8 के, अ, explanation video, question answer explanation videos, stories explanation videos, poem explanation, summary videos आपको मिलता रहे। और साथ में आपको CBSE के क्लासेज 8, 9, 10, 11 और 12 के NCERT English books के भी आपको कंप्लीट सॉल्यूशन हमारे चैनल पे मिलता है। और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दे, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलता रहे। चलिए, तो अब ज़्यादा समय आपका नहीं लूँगा, थोड़ा सा समय मैंने ले लिया। और हाँ, कमेंट्स करते रहें, अच्छे अच्छे कमेंट्स आपके आ रहे हैं, बहुत खुशी होती है।
क्योंकि मेरे वीडियोज़, मेरा चैनल पैसे कमाने के लिए नहीं है, वो ठीक है थोड़े आ जाते हैं एड से, वो अच्छी बात है, बट मैं, मुझे ईश्वर ने सब कुछ दिया है, बस आपका प्यार चाहिए, अच्छे अच्छे कमेंट्स चाहिए, लाइक्स चाहिए, बस यही है। चलिए तो शुरू करते हैं। Are there any old legends attach to the castle? क्या इस यानी कोई कैसल है, कैसल मीन्स किला, महल कह लीजिए, तो वैसे महल का तो पैलेस होता है, कैसल किला ही हुआ, बट टाइप ऑफ उसी प्रकार का चीज़ ये होता है। क्या इससे कोई जुड़ी हुई लेजेंड्स मीन्स होता है दंत कथाएँ, दंत कथाएँ मीन्स कोई आ, किसी ब्रेव के बारे में या उसके ब्रेव एक्ट्स के बारे में या किसी खास प्लेस के बारे में कुछ ऐसे दंत कथा जो पीढ़ी दर पीढ़ी चलती आ रही है और लोग उस पर विश्वास करते हैं। तो क्या कुछ ऐसा है? Asked Conrad of his sister, अपनी सिस्टर से उसने पूछा। कॉनरेड कौन था? तो Conrad was a prosperous merchant, वो एक जो है धनी यानी समृद्ध जो है मर्चेंट, व्यापारी, सौदागर था। But he was the one poetically disposition member of a highly practical family. देखिए पोइटिकली डिस्पोजिशन का मीनिंग आपके बुक में दिया हुआ है, डिस्पोजन मीन्स यहाँ, या डिस्पोजिशन, सॉरी डिस्पोजिशन मीन्स तो हो गया किसी को पोजीशन से हटा देना, बट नहीं, यहाँ पर मीन्स नेचर और कैरेक्टर है ना, कैरेक्टर कैसा कैरेक्टर इसका, तो Conrad had the imaginative and sensitive nature of a poet. तो पोएट की तरह से एक तो एक प्रैक्टिकल फैमिली का, जैसे कवि टाइप का हर बात को थोड़ा सा दोहे वगैरह में होते हैं ना, आपके आसपास भी कुछ टीचर्स होंगे या कुछ लोग होंगे तो बोलते हैं, उस प्रकार के थे। The बैरनेस, बैरनेस क्या है? बैरन से बैरनेस बना है, the wife of a baron और a woman holding the title of a baron. एक, एक बैरन जैसे पंडित जी की पत्नी पंडिताइन हो जाती है, जादूगर की पत्नी जादूगरनी हो जाती है, उसी प्रकार की बैरन की या तो वो पत्नी है या फिर वो टाइटल दिया गया है। टाइटल क्या है बैरन? तो ये title given to a certain rank of nobleman, तो नोबलमैन लोगों को दिया जाता था, तो वो वाला है, ठीक है। तो इसलिए बैरनेस, वैसे बैरन मीन्स होता है बैरन लैंड होता है जहाँ कुछ खेती वेती नहीं, लेकिन यहाँ नहीं, एक टाइटल समझ लीजिए। तो वो कहती है, आ, क्या कहती है बैरनेस, जिसका नाम था ग्रूबेल, श्रग्ड his her shoulders, है ना, अपने कंधों को उसने उचकाया, पता नहीं यहाँ जैसे there are always always legends hanging about these old places, है ना, जो पुराने, और ये बात सही है, बड़े बड़े जो पुराने घर हैं, पुराने महल हैं, उनके बारे में कुछ ना कुछ लेजेंड्स वो शायद होते भी हैं और नहीं भी होते हैं तो लोग शायद बना देते हैं। In this case there is a story that when in anyone dies in this castle, इस कैसल के बारे में नहीं, ये कैसल है क्या, तो ऐसा कुछ दिया नहीं, यानी ये लोग घूमने गए होंगे या वहाँ गेस्ट के साथ रहे होंगे, जो भी हो। तो कहता है यदि कोई इस कैसल में आ, मर जाता है, all the dogs in the village, तो सारे जो इस गांव के कुत्ते हैं, एंड द वाइल्ड बीस्ट्स, और जो जंगली जानवर हैं जैसे गीदड़ वगैरह, आगे देखेंगे आप, in the forest howl the night, howl mean चीखते हैं, रोते हैं, द नाइट लॉन्ग, पूरी रात भर। It would not be pleasant to listen to, would it, तो ये सुनना अच्छा नहीं होगा ना, वुड इट, ये जो है क्वेश्चन टैग है, ऐसा हम शब्द लगा देते हैं, इसका मतलब है कि ऐसा सुनना प्लीजेंट नहीं होगा ना। जैसे कहते हैं तुम मछली खाते हो ना, तुम मछली खाते हो, you eat fish, लेकिन यदि तुम मछली खाते हो ना तो you eat fish don't you, इस प्रकार से होता है। It would be है ना weird and romantic said the merchant. लेकिन मर्चेंट कहता है कि नहीं नहीं ये तो वियर्ड होगा, ये तो अजीब सा होगा। वियर्ड मीन्स अजीब सा, और रोमांटिक भी होगा, रोमांचक भी होगा। भाई अब एक साथ सोच लो कि गांव के कुत्ते बोलने लगे वाइल्ड एनिमल्स, तो ये तो रोमांचक होगा। Anyhow it isn't true, खैर कोई बात नहीं, ये सत्य नहीं है, सेड the baroness, वही सिस्टर कह लीजिए। Since we bought the place we have had proof that nothing of sort happens. चूँकि हमने ये, अच्छा इन्होंने ये खरीद लिया है, मैंने कहा था कोई विजिट वगैरह, लेकिन यहाँ दिया हुआ है सिंस we, तो ये कह रहे हैं सिंस we bought, हमने चूंकि इसे खरीदा इस प्लेस को, इस स्थान को, we have had proof that nothing of sort happens, ऐसा कुछ नहीं होता यहाँ। But there was no howling, है ना, और sorry sorry when the old mother in law, जब ये सासू माँ मरी थी, डाइड लास्ट स्प्रिंग टाइम, पिछले स्प्रिंग टाइम में बसंत के मौसम में, we all listened, तो हम सबने सुना कि मतलब but there was no howling, कहीं कोई हाउलिंग नहीं था। It is just a story, अरे कुछ नहीं है, जस्ट ए स्टोरी है that lends dignity to the place without costing anything, है ना, जो इसकी शान में वो लगाता है। ऐसा होता है, मैंने अपने शहर में देखा है, बहुत बड़े बड़े अच्छे घर हैं और उसमें कहेगा कि ये भूत बंगला है, इसमें नहीं कोई नहीं लेता था कई वर्षों तक, फिर उसमें दूसरे लोग आए, फिर वो रह रहे हैं। एक में तो वही बिल्डिंग में एकदम पेंट वगैरह करके सब उसका करके और रह रहे हैं। एक जगह था जिसमें कहते थे यहाँ ऐसे हो जाता है, वहाँ पर भी मैंने देखे उस ज़मीन पे अब तीन लोगों ने उस घर, उस ज़मीन को खरीदा और अपना नया घर बना के रहे। तो ऐसा है, प्लेसेस के बारे में लोग ऐसा बोल देते हैं, इसमें कुछ कीमत तो लगता नहीं, इसीलिए लिखा भी है कि without costing anything. Next para है, the story is not as you have told it said Emily. ध्यान देंगे जरा, यहीं पर ट्विस्ट आ गया है। स्टोरी वैसा नहीं है जैसा आपने कहा है, एमली ने कहा। ये एमली देखिए, वैसे अमालिया भी हो सकता है, बट नहीं, ये स्टोरी में आप देखेंगे आगे जर्मन, जर्मन प्रोनाउंसिएशन की हमें ज़रूरत है, या नॉर्मली ये कहिए तो उसमें Emily the grey old governess है ना, जो वहाँ पर ग्रे ओल्ड, देखिए ग्रे, जैसे हम लोग ना अपने इंडिया में कोई बूढ़ा हो जाता है, बूढ़ी हो जाती है तो क्या होता है, उसके बाल आ, क्या हो जाते हैं, सफ़ेद हो जाते हैं। उसकी इंग्लिश दो होती है, वाइट भी और ग्रे भी। अंग्रेज़ लोग ग्रे बोलते हैं क्योंकि उनका तो पहले से वाइट सा रहता है, तो फिर ग्रे हो जाते हैं, तो ग्रे ओल्ड एकदम बहुत बूढ़ी गवर्नेस, गवर्नेस आप जानते ही होंगे, है ना। वैसे वो धाई माँ कह लीजिए, जो घर का केयर करने वाले बच्चों को खिलाने वगैरह, मतलब नौकर वो अलग हो गया, मेड अलग हो गई, ये गवर्नेस अच्छा हुआ, छोटा छोटा पढ़ाई लिखाई सिखाना, बच्चों का ख्याल रखना, ये सब भी कह सकते हैं। वट एवर, आप इसको आप जैसे जिस सेंस में लें। Everyone turn and looked at her in astonishment, सब लोग उसकी ओर देखने लगे एस्टोनिशमेंट में, यानी कि आश्चर्य में, है ना। She she was used to sitting silent, क्योंकि उसकी आदत थी, गवर्नेस की आदत थी कि वो जो है एकदम साइलेंट रहती थी एंड प्रीम रहती थी। प्रीम का बुक आप बुक में आपके मीनिंग दिया हुआ है।
Very correct and proper in behaviour, एकदम करेक्ट रहती थी अपने बिहेवियर में। ईजिली शॉक्ड बाय रूडनेस, और ना उसकी रूडनेस को देखकर, रूड होना मतलब एकदम अजीब सा व्यवहार होना, मतलब कुछ नहीं बोलना, कुछ ये करना, तो and faded in her place at a table, और हमेशा टेबल के पास बैठना। Never speaking unless someone spoke to her, अच्छा वो कभी किसी से तब तक नहीं बोलती जब तक कि उससे कोई नहीं बोलता, ठीक है। And there were few who did, और बहुत कम लोग थे, का है उससे बात कर भाई, कौन सी है ना। Today however she continue to talk, लेकिन आज वो कंटिन्यू बातें कर रही थी, रैपिडली एंड नर्वसली, थोड़ी तेज भी थी, मतलब तेजी से भी रैपिडली भी बात कर रही थी और थोड़ी नर्वस से भी। Looking straight in front of her, अपने एकदम सामने जैसे सीधी देख रही हो, and seeming to address no one in particular, सामने देख रही थी बट किसी को वो संबोधित, देखिए एड्रेस का एक मीनिंग, तो एड्रेस आप जानते ही हैं कि हमारा एड्रेस ये है, मैं यहाँ रहता हूँ, नहीं, एड्रेस मीन संबोधित करना, जो बहुत सारे लोगों को, जैसे the prime minister address the meeting, यानी प्रधानमंत्री ने सभा को, मीटिंग को एड्रेस किया, संबोधित किया, ठीक है। तो यहाँ पर वो किसी को एड्रेस नहीं, मतलब सीधा देख रही थी, बोले जा रही थी, मतलब ये नहीं कि वो किसी की ओर देख के बोलना, मतलब तो अजीब तो था ही। Next para, it is not when anyone dies in that castle, ऐसा नहीं होता कि कोई भी मर जाए तो एनी वन, इसीलिए देखिए उसको इटैलिक किया गया है कि ऐसा नहीं है कि इस कैसल में, इस किले में कोई मर जाए तो that the howling is heard, कि हाँ अभी उसने कहा ना कि भाई ऐसा हाउलिंग हुआ था, वो तो कहाँ वो ग्रैंड मदर इन लॉ मरी थी तो कहाँ कुछ हुआ था, वो जो बोल रही है बैरनेस, तो ये कहती है कि नहीं किसी के मरने पर हाउलिंग नहीं होता, ऐसी बात नहीं। It was when one of the Cernogratz family died, जब cernogratz क्या, तो आप टाइटल में ही है the wolves of cernogratz, cernogratz वो जगह गांव जो भी कह लीजिए शहर, उसके वुल्फ्स। तो ये कहता है कि जब cernogratz फैमिली डाई करता, उसके परिवार में से कोई, यानी वुल्फ्स के फैमिली में से कोई मरता है, तब that the wolves came from far and near, फिर दूर दूर से, फार एंड नियर का मतलब है दूर दूर से फिर जो है, है ना, आ, वो आती है wolves, and howled at the edge of the forest, और जंगल के किनारे पे आके हाउल करते हैं, चीखते हैं, just before the death, death hour. और हाँ कब, मृत्यु के पहले, our means घंटा नहीं या टाइम आवर है ना, डेथ आवर के मतलब मृत्यु के समय आकर के वो जो है हाउल करते हैं। And the dogs of the castle, और जो कैसल के डॉग होते हैं, एंड द विलेज, और जो गांव के जो होते हैं, किले के हो या गांव के जो डॉग्स हैं वो, and all the farms round would bay, और सारे जो चाहे फार्म्स वगैरह के राउंड रहते हों, कुछ सारे, चाहे वो विलेज में रहते हो, फार्म्स में रहते हो वो डॉग्स, या कैसल में रहते हो, वुड बे, बे मीन्स होता है ऑफ ए डॉग की बात हो रहा है, अदरवाइज तो बे ऑफ बंगाल वगैरह वगैरह होता है, लेकिन नहीं, यहाँ make a long and deep cry, वो जो रोना कुत्तों का तो ऊ करके जो रोते हैं, तो वो कह रहा है कि वो सब रोते हैं, ये कह रही हैं डेथ आवर से पहले, है ना, bay and howl in fear and anger, डर और गुस्सा के मारे, एट द वुल्फ कोरस, किसके साथ, तो वुल्फ जो उधर वुल्फ जो रोते रहते हैं वो जो हॉलिंग करते उसके साथ कुत्ते भी। And the soul of the dying one left its body a tree would crash. और जिस समय बॉडी से, देखिए इसमें ऐसा होने वाला है, बॉडी से जिस समय प्राण निकलेगा उस समय जो है एक पेड़ भी गिरेगा पार्क में। But for a stranger dying here, लेकिन कोई स्ट्रेंजर यहाँ मरे, of course no wolf would howl, तो कोई वुल्फ नहीं मरेगा। इसलिए ग्रैंड मदर इन लॉ जो मरी थी तो नहीं हुआ था, इनके कहने का मतलब। But and no tree would fall, oh no, और कोई पेड़ भी नहीं गिरेगा, ये तो सिर्फ सर्नोग्रेड्स के फैमिली के लिए है। नेक्स्ट पैरा है, there was a note of defiance, है ना, डिफाइंस, डिसोबेंस का मीनिंग दिया हुआ डिसोबीडियंस एंड चैलेंज, कि भाई ऐसा थोड़ी ना होता है, क्या आप विश्वास करोगे कि नहीं होगा। ऑलमोस्ट अब कंटेम्प्ट, जैसे कंटेम्प्ट का मतलब ऐसे तो घृणा, बट यहाँ lack of respect, low opinion है, ये कोई घटिया बात होगी ऐसा लोग सोचेंगे। In her voice as she said the last words, जब लास्ट वर्ड्स बोली, the baroness stared angrily at the old woman, है ना, और बैरोनेस उस पर गुस्से से मतलब देखने लगी कि भाई ये क्या बात हुई कि भाई ये उसके फैमिली के मेंबर मरते हैं, है ना, तो अब भैया यहाँ वुल्फ आके कहाँ से मरेगा, ये कौन बात है, ये मतलब ये तो एक तरह से कहानी को सत्य कह, कह रही है। चलिए आगे है आपको इस पेज में, you seem to know quite a lot about the von Cernogratz legends, लगता है तो आप जो है वो बहुत जानती हो, तुम बहुत जानती हो सर्नोग्रेड लेजेंड्स के बारे में, है ना। क्या तो ये नेम का आपको नीचे प्रोनाउंसिएशन दिया है फ्रॉइलाइन, है ना, फ्रॉइलाइन, है ना। और ये क्या है, स्मिट, ये जर्मन प्रोनाउंसिएशन है स्मिट, इसको ऐसा नहीं इसकी मतलब आप देख लो ये बस स्मिट होता है ये, है ना। तो फ्रॉइलाइन तो दिया हुआ है आपके मीनिंग में। तो अब ये क्या है फ्रॉइलाइन, तो term use to address an unmarried German woman, कोई किसी जर्मन वुमन जो अनमैरिड है उसके लिए, जैसे सुश्री अपने यहाँ कहते हैं, मिस कहते हैं इंग्लिश में, वैसे ही जो है हिंदी में सुश्री कहते हैं, वैसे ही वहाँ के लिए मतलब ये जो है फ्रॉइलाइन जो है वो मिस हो गया समझ लीजिए, और ये उसका नेम है स्मिट, ठीक है, किसका, वही गवर्नेस का, है ना। She said sharply, है ना, I didn't know the family histories were among the subjects as you are expert in, ऐसे मुझे नहीं पता था कि भाई फैमिली हिस्ट्रीज में भी आप एक्सपर्ट हो वगैरह वगैरह। The answer to her taunt was even more unexpected and astonishing. फिर आंसर जो है उस पर जो ये टॉन्ट किया गया, टॉन्ट करना किसी को थोड़ा सा उलाहना देने जैसा कहना, तो उससे वो थोड़ी सी अनएक्सपेक्टेड एस्टोनिशिंग हो। क्या जरा सुनिएगा भाई साहब, I am a von Cernogratz myself, मैं खुद वॉन सर्नोग्रेड्स हूँ, मतलब सर्नोग्रेड्स बहुत सारे, उसमें से मेरा नाम यानी वॉन है, मैं खुद मतलब वो वुल्फ की फैमिली के said the old woman, that is why I know the family history, मैं सुनी सुनाई बात नहीं कर रही हूँ, इसलिए मैंने कहा देखो अब आ गया ना, एक मैंने कहा था ना स्टोरी में कि मैं खुद वो हूँ इसलिए मैं बेटर जानती हूँ। You are a von Cernogratz came an incredulous कोरस, कोरस मीन्स जानते हैं ना, सामूहिक आवाज़, जैसे गाना में एक गाते हैं फिर उसके पीछे तो वो कोरस होता है। तो ये सारे लोग ऐसे कोरस में जो है सो, है ना। इनक्रेडिलस का मतलब हो गया डिसबिलीविंग। अरे ये कैसे, अब कोई आदमी आपके सामने ऐसे बोले क्या आप विश्वास कर लोगे, नहीं करोगे। When we became very poor, अब वो कहने लगी एक्सप्लेन करने, हम लोग जब बहुत गरीब हो गए, and I had to go out and give teaching lesson, तो फिर मुझे लोगों को टीचिंग लेसन्स यानी पढ़ाने, गवर्नेंस का एक मैंने कहा था टीचर भी पढ़ाने जाना पड़ता था। आई टुक अनदर नेम, तो मैंने दूसरा नाम ले लिया, यानी यही जो फ्रॉयलाइन स्मिथ है वो मैंने ले लिया कह लीजिए। But my grandfather spend much of his time, यानी वुल्फ फैमिली के ग्रैंडफादर यहाँ बहुत समय रहे, as a boy in the castle, है ना, उस कैसल में। And my father used to tell me many stories about it, और मेरे पिताजी बहुत सारी कहानियाँ कहते थे, वो दादाजी इसमें मतलब रहते थे। And of course I knew all the family legends, और मैं सारी फैमिली लेजेंड्स जानती हूँ क्योंकि पिताजी ने बताया। When one has nothing left to one but memories, यदि एक व्यक्ति के पास और कुछ भी ना हो, सिर्फ मेमोरीज हो, तो क्या करता है, तो one guards and dust from with special care, तो ऐसी चीज़ों को वो गार्ड करता है, उसकी रक्षा करता है। एंड डस्ट, डस्ट का डबल मीनिंग होता है, याद रखेंगे, डस्ट मीन्स धूल, ये नाउन है बट वर्ब भी होता है। डस्ट मीन्स धूल हटाना, यानी कोई जमी हुई चीज़ पर धूल जम गई है, यानी वो बात खत्म हो गई, तो उसको कैसे हम मतलब गार्ड भी करते हैं, रक्षा करते हैं, उस पर से धूल हटाते हैं, उससे पर्दा भी उठाते हैं, है ना। तो यहाँ पर ये मीनिंग है डस्ट विथ स्पेशल केयर, है ना। ऐसे जब मेमोरीज ही हो तो मेमोरीज को हमेशा थोड़ी ये करेंगे। I little thought when I took service with you, मुझे शायद ही पता था, मुझे यानी मुझे पता नहीं था that I should one day come with you to the old home of my family, मुझे नहीं पता था कि एक दिन मुझे आ, ऐसे घर में आना पड़ेगा। और ये ये मैं आपको पिछले उसका पेज का पिक्चर पे गौर कराना भूल गया था, ये आप लेफ्ट साइड में देख रही हैं, निश्चित रूप से यही जो है, है ना, फ्रॉइलाइन स्मिथ है, और इधर ये बैरनेस है। हाँ, तो चलिए वापस आते हैं। कहने का मतलब कि मुझे नहीं पता था ये करे, यानी ये इन लोगों ने तो बैरनेस ने ये घर खरीदा था तो उस घर में आना पड़ा, बट इसे नहीं पता था कि भाई हमें अपने ही घर में आना पड़ेगा, यानी इनका ही अपना ही घर है, वुल्फ फैमिली की है, पता नहीं, है ना। देर वाज, ये वही भूतिया कहानी स्टोरीज की तरह हो गई। There was silence when she finished speaking, जब वो अपना बोलना बंद की तो एकदम साइलेंस हो गया। And then the baroness turn the conversation to the other topics, और बैरनेस ने अपना बात बदली, अभी ये क्या बात हुई है ना। But afterwards when the old governess had slipped away, जब वहाँ से ओल्ड गवर्नेस वहाँ से चली गई थी क्वाइटली टू हर ड्यूटीज, अपने कामों में, there arose a clamour of disbelief, है ना। Clamour means loud confuse noise, कि अरे यह कैसे हो सकता, तो नहीं यार ये जान रही, मतलब ये सब डिस्बिलीफ ही लेकिन ज़्यादा था। इट वाज एन इम्पर्टिनेंस, है ना, इम्पर्टिनेंस क्या था, इम्पर्टिनेंस मीन्स, तो मीनिंग दिया हुआ impertinence means rude disrespectful behaviour था, हाँ, स्नैप द बैरन। अब और बैरन ने क्या किया तो स्नैप, देखिए स्नैप मीन्स फोटो भी होता है, है ना, फोटो लेते हैं हम लोग, स्नैप लेते हैं, बट नहीं, यहाँ करकना, वर्ब के रूप में करकना, गुस्से में कहना। तो बैरन गुस्से में बोली है ना, अरे इट वॉज एन इम्पर्टिनेंस, है ना, ये र्यूड बिहेवियर, डिसरिस्पेक्टफुल बिहेवियर था। I don't believe a word of it, मैं तो इसके एक वर्ड पे, एक शब्द पे भरोसा नहीं, भरोसा नहीं करूँगी। शी इज जस्ट स्मिट, कुछ नहीं, वो तो स्मिट है, नथिंग मोर, और कुछ नहीं। She has been talking to, अरे भाई ऐसा रहता तो ये ऐसे कैसे, she has been talking of some of the peasants about the old certain cernogratz, है ना, वो किसी पीजेंट फैमिली के बारे में बात करी होगी जो है ना, जो सर्नोग्रेड्स फैमिली था, and dug up their history and their stories, उनकी कहानियाँ ये उधेड़ रही होगी और कह रही होगी। I suppose her grandfather was a pantry boy, मुझे तो लगता है उसके ग्रैंडफादर जो वो जो कहती है कि इस कैसल में रहते वो पेंट्री बॉय होंगे। पेंट्री बॉय का क्या, boy working in the pantry, pantry pantry जानते होंगे, ट्रेन वगैरह में पेंट्री कार होता है, small room beside the kitchen, है ना, किचन के बगल में एक छोटा सा रूम कह लीजिए जिसमें थोड़ा बहुत क्या where food and utensils are stored. हालांकि अब तो सिंगल ही हमारा रहता है, अब तो छोटा सा बनाने की ज़रूरत नहीं होती, अब तो हमारा वो उसी में बहुत सारे कबर्ड वगैरह हम लोग बनवा लेते हैं। तो है ना, पेंट्री बॉय रहे होंगे और something of the sort in that castle, इसी प्रकार का कोई ऐसा आदमी रहा होगा। ही स्निगर्ड, है ना, वो स्निगर किया, ही स्निगर्ड, क्या स्निगर्ड का मीनिंग मीनिंग दिया, और laughed quietly in a mocking unkind manner. ओह बस ऐसे ही होगा, ऐसे कुछ हंस के। That part of the story may be true, हाँ उस कहानी के कुछ पार्ट सही हो सकते, बट ऐसा कैसे होगा। The merchant said nothing, merchant उसका भाई कुछ नहीं बोला। He had seen tears in the old woman's eyes, लेकिन हाँ वो उस ओल्ड वुमन के आंखों में आंसू देखे थे। When she spoke of guarding her memories, कि अपने मेमोरीज का आज भी गार्ड करिए, रक्षा करिए। I shall give her notice to go as soon as the New York festivities are over, है ना, कहता है कि मैं आ, उसे जो नोटिस दूंगा इन उसकी बात पर ध्यान करूंगा, आ, जैसे ही हमारा न्यू ईयर फेस्टिविटीज जो है ख़त्म हो जाए। Said the Baroness, till then I shall be too busy to manage without her. उससे पहले तो मैं उसके जो है सो उसके बिना मतलब ये नहीं हो पाएगा, तो बाद में इस पर बहस करेंगे, यानी कि अभी तो काम करना है। But she had to manage without her all the same, for in the cold biting weather after Christmas the old governess fell ill and kept to her room. और फिर क्या हुआ, but she had to manage कि भाई अब फेस्टिविटीज़ तक तो इससे अभी कुछ नहीं कहेंगे क्योंकि काम लेना है, लेकिन नहीं ऐसा नहीं हो पाया, ये भी नहीं होया। क्यों? फॉर, मैं अपने वीडियोज़ में ये मुझे लगता है बीसवां वीडियो होगा जिसमें मैं फॉर का मीनिंग बता रहा हूँ। फॉर मीन्स here के लिए नहीं बल्कि क्योंकि, यानी because, for means because, because in the cold biting weather, ये जो कट काटने वाली ठंडा का मौसम था आफ्टर क्रिसमस, क्रिसमस के बाद, the old governess fell ill, वो बीमार पड़ गई, and kept to her room, और अपने रूम में ही रहने लगी। It is most most annoying, है ना, सेड बैरनेस, कहते बहुत ही गुस्से वाली बात है। As her guest sat round the fire on one evening, है ना, जब उसके गेस्ट जो है बैठे हुए थे आग के पास, all the time that she has been with us I can not remember that she was ever seriously ill too ill.
है ना, to go about and do her work. मुझे याद है जब से ही हमारे पास है कभी भी इतनी बीमार सीरियस इल नहीं हुई थी कि भाई वो अपने, अ, बिस्तर पे भी जो है, अ, मतलब कि मतलब वो अपने काम ना कर सके, अपनी ड्यूटी ना कर सके। आई मीन एंड नाउ मुझे लगता है when I have the house full of she goes and breaks down. पता नहीं कैसे इस बार जब हाउस फुल था यानी गेस्ट आए हुए थे वो ब्रेक डाउन हो गए। ब्रेक डाउन मीन्स टूटना, लड़खड़ाना, यहाँ पर तबीयत खराब होना। One is sorry for her, of course she looks so withered. हाँ लेकिन उसके प्रति दुख भी है थोड़ा सा क्योंकि वो बहुत विदर्ड लग रही है, थिन एंड वीक लग रही है, कमज़ोर लग रही है, श्रंकन लग रही है, स्मॉलर एंड थिनर, जैसे एकदम, अ, बहुत तबीयत खराब होने पे सही हो जाता है। But it is extremely annoying all the same, लेकिन सही पूछिए तो गुस्से वाली बात भी है। Most annoying agreed the banker's wife. Banker wife ने कहा sympathetically, it is the cold, है ना, बहुत ठंड है। Expect it has been unusually cold this year. एक बात बताऊँ, इस साल बहुत ज़्यादा ठंड है भी, है ना। हम लोगों को हर साल ठंडी में लगता है सबसे ज़्यादा ठंडी है, गर्मी में लगती है सबसे ज़्यादा गर्मी है, बट ऑफ कोर्स ऐसा आता जाता रहता है। हाँ तो लास्ट स्पेस का and of course is quite old. हाँ एक बात और भी तो है, ठंड भी है और वो जो है बहुत बूढ़ी भी है, है ना। Said the baroness. Why Wappy, what is the matter with you? ये वापी कौन है भाई, क्या भाई कौन वापी, क्या बात है, कौन हो, कौन है? तो ज़रा देखेंगे हम लोग आगे कि वह वापी कौन है। नेक्स्ट पेज जो हमारा है उसमें स्टोरीज थोड़े लंबे होते जा रहे हैं, बट आई होप कि आप इसको एंजॉय कर रहे होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे। आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दें। 22 मिनट्स अराउंड हो गए हैं। तो चलिए अगले पेज में है द स्मॉल वुली। ये वापी कौन था? द स्मॉल छोटा सा, वुली वुल जैसा उसका, ऊन जैसा रोएदार, लैप डॉग छोटा सा कुत्ता, लैप डॉग जैसे लैपटॉप होता है वो लैप मीन्स गोद, तो गोद में रखने वाला कुत्ता। हैड लीप्ड सडनली, है ना, वो कूद गया था suddenly down from its cushion, है ना, जो इसका कुशन अपना अलग गद्दा बना हुआ था उस पर से, and crept shivering under the sofa, और जैसे क्रीप से क्रेप्ट बनता है, मूव्ड स्लोली एंड नर्वसली, वो सोफा के अंदर घुस गया। कहे भाई, at the same moment an outburst of angry barking came from the dogs in the castle yard. अरे भाई अब क्या हुआ, अचानक से आउटबर्स्ट होना मतलब a sudden and loud occurrence like an explosion, जैसे विस्फोट हो गया। किस चीज़ का? एंग्री बार्किंग का, गुस्से में भौंकने का। और कहाँ से? तो डॉग जो कैसल यार्ड में आकर के, एकदम किले के उस महल के यार्ड में, आंगन में आकर, and the other dogs could be heard yapping and barking in the distance, और बाकी कुत्ते भी दूर दूर में भौंक रहे थे। What is the disturbing, what is disturbing the animals asked baron. अरे क्या है जिस वजह से ये डिस्टर्ब होता है ना, कुत्ते तो तभी बोलते हैं जब कुछ ऐसा देखते हैं। एंड देन द ह्यूमंस, और फिर बताऊं, फिर सारे लोग, सारे ह्यूमंस लिसन्ड इंटेंटली, उन्होंने बहुत ध्यान से विथ क्लोज अटेंशन इंटेंशन देख सुना क्या? Heard a long drawn whine whining howl, है ना, लॉन्ग ड्रॉन मतलब continue for a long time, बहुत देर तक के लिए, whining making a noise that is long and high, बहुत जोर की आवाज़ है, if complaining जैसे शिकायत कर रहा हो, रो रहा हो, हाउल चीखना, rising and falling up and down मतलब है ना, seeming at one moment miles away, कभी कभी तो लगे जैसे मीलों दूर है, at others to come from the foot of the castle wall, और कभी लगे कि नहीं ये तो मतलब ये आवाज़ दूर से भी आ रही है, कभी कभी लगे कि नहीं ये तो किले के दीवारों से आ रही है। All the starved cold misery of a frozen world, ये पूरा जो कोल्ड में कहते हैं स्टार्व्ड है, भूखा, कोल्ड एकदम ठंडा, फ्रोजन वर्ल्ड था, blended with the other forlorn, है ना, forlorn means very unhappy and lonely जैसा feeling and haunting melodious to which one could give no name, है ना, ऐसा डरावना सा कुछ नेम नहीं दे सकते, seemed concentrated in the that wailing cry, है ना, लग रहा हो जैसे मतलब क्या नाम है इसका, कैसा मतलब ये अजीबोगरीब माहौल। वुल्फ्स क्राइड द बैनर, अरे ये तो भेड़ियों की आवाज़ है, हंड्रेड्स ऑफ वुल्फ्स, है ना, सैकड़ों वुल्फ्स का, सेड द मर्चेंट, मर्चेंट ने कहा, who was a man of strong imagination, जो कि अपने मतलब कल्पना कर लिया कि नहीं नहीं ये तो सैकड़ों उसके हैं। वैसे इसके पेजेस में आप देख रहे होंगे उनके हाउलिंग के साउंड से पिक्चर के साइड में स्पेशल पिक्चर ना दे करके, वैसे ऊपर में उस तरह का है कि दूर का आवाज़, और नीचे देख लीजिए बड़े बड़े ये जो पिक्चर दिखा रहे हैं इसका मतलब है कि जैसे नज़दीक का साउंड आ रहा हो। Moved by some impulse which she could uh, not have explained, the Baroness, है ना, left her guests. Moved by some impulse, कुछ ऐसा करके मूव्ड, उससे चकित होकर के, है ना, she could have, जैसे जैसे जिसे वो एक्सप्लेन ना कर सकती हो, द बैरनेस लेफ्ट हर, वहाँ से गेस्ट्स के पास चली गई, and made her way to the narrow cheerless room. वहाँ से ऐसे लगा, देखिए देखिए वही कहानी याद आ गई कि भैया ऐसा तो तब होता है जब कोई वो cernogratz के फैमिली का मरता है तो कहीं वही ये, ये, यही बात तो नहीं, वो सीधा उस छोटे से कमरे में गई where the old governess lay watching the hours of the dying year slip by, जो एकदम वो देख रही थी जैसे समय बीतता जा रहा हो इस डाइंग ईयर का, ये लास्ट ईयर का क्रिसमस का टाइम था, देखा ही आपने जैसे गुजर रहा उस समय को जैसे देख रहे हो, यानी वक्त जो गुजर रहा था। In spite of the biting cold of the winter night, इतनी ठंड होने के बावजूद विंटर नाइट का एकदम बीटिंग बाइटिंग कोल्ड था, बहुत काटने वाली ठंडी। द विंडो स्टूड ओपन, और खिड़की तब भी खुली, with an exclamation with an exclamation on her lips, उसके लिप्स पर जैसे कुछ आश्चर्य की भाव हो। The Baroness rushed forward to close it, और ये देख करके भाई ठंड है, इतनी ठंड है, बूढ़ी है, तबीयत खराब और खिड़की खुली है, तो उसको बंद करने के लिए गई। Leave it open, said the old woman in a voice that for all its weakness carried an air of command such as the Baroness had never heard before from her lips. तो जैसे कि एकदम से कमांड दे रहे हो, लीव इट ओपन, है ना, छोड़ दो इसे, जैसे उसके उस कमज़ोर आवाज़ से एकदम से चली गई हो और एकदम से बोल्ड आवाज़ में जैसे कहा हो, जबकि बीमार है। But you will die of cold, अरे लेकिन तुम ठंड से मर जाओगी।
I am dying in any case, मैं अब किसी भी हालत में मरूंगी, said the voice, said the voice, वही आवाज़ में। And I want to hear their music, और हाँ मैं इनके म्यूजिक सुनना चाहती हूँ। किनके? वही वुल्फ्स के। They have come from far and wide, वे बहुत दूर दूर से आए हैं, to sing the death music. जी हाँ, मृत्यु के समय के भी गाने, वैसे तो हर अवसर के गाने होते हैं, बट मृत्यु के समय का तो नहीं होता, बट यहाँ पर ये कह रहे हैं, है ना, death music of my family, मेरे परिवार का। It is beautiful that they have come, बहुत सुंदर बात है, बहुत अच्छी बात है कि ये लोग आए हैं। I am the last born Cernogratz that will die in our castle, in our old castle, कि मैं लास्ट हूँ अपने फैमिली की जो इस कैसल में मरूंगी। And they have come to sing to me, और वो सब मेरे लिए गाने के लिए आए हैं। The cry of the wolf rose, rise का बीटू रोज, है ना, उनकी आवाज़ जो है उन भेड़ियों के वो, वो ऊंचे होने लगे। On the still winter air, अभी भी ठंडी हवा थी। And floated round the castle wall, जो ठंडी हवा पूरे दीवारों में एकदम से थी, है ना। The old woman lay back on her couch, और वो बूढ़ी औरत अपने काउच पर, याद रखेंगे couch means cot means bed कह लीजिए, ठीक है, खटिया कह लीजिए, काउच मीन्स, तो उस पर लेटी हुई थी। With a look of long delayed happiness on her face, ऐसे लग रहा था जैसे कि बहुत लॉन्ग डिलेड, बहुत देर से आई हुई हैप्पीनेस उसके चेहरे पर हो। Go away she said to the baroness, देखिए अभी कि चले जाओ आप, I am not lonely any more, मैं अकेली नहीं हूँ, मेरी चिंता छोड़ दो। I am one of a great old family, मैं तो बल्कि उन बड़े परिवारों में से एक हूँ, यानी ये सब मेरे परिवार के वुल्फ्स आ गए, डॉट डॉट डॉट, है ना। I think she is dying, मुझे लगता है वो मर रही है, said the baroness when she had rejoined the her guest. तो गेस्ट के पास से वो सीधा उस बूढ़ी के पास गई थी, अब वो वापस आया, लगता है कि वो मर रही है। I suppose we must send for a doctor, send for means होता है बुलवाना, कि हमें डॉक्टर को बुलवाना चाहिए। एंड that terrible howling, ओफ वो terrible howling, not for much money would I have such death music, है ना। शायद ये पता नहीं, बहुत ज़्यादा इसमें पैसे, मतलब जैसे कुछ पैसे खर्च के भी शायद ऐसी म्यूजिक ना हो, पता नहीं क्या है। That music is not to be bought for any amount of money, है ना। ये जो म्यूजिक है ये से सेड कॉनरेड, है ना। कॉनरेड ने कहा कि ये जो है ये म्यूजिक किसी भी अमाउंट से, कितने भी पैसे से नहीं खरीदा खरीदा जा सकता। हार्क, है ना, हार्क क्या है? लिसन, अरे सुनो। What is the other sound, अरे वो अदर साउंड कौन सा है? आस्क द बैरन, बैरन ने कहा। As a noise of splitting and crashing was heard, जैसे कुछ फट रहा हो, कुछ क्रैश हो रहा हो, है ना। It was a tree falling in the park, park में एक ट्री गिर रहा था। देखिए उस बूढ़ी ने कहा था कि जब हमारे फैमिली का कोई मरता है तो ये डॉग्स के और जो है वुल्फ्स के साउंड्स तो आते हैं, एक पेड़ भी गिरता है, और सचमुच वही हो रहा था।
एकदम सेम कहानी है, पता नहीं। There was a moment of concentrated silence, है ना। कंसंट्रेटेड मीन्स होता है टेंस एंड अनईजी साइलेंस था एकदम कि भाई ये क्या साउंड है, कैसे पेड़ गिरा। And then the banker's wife spoke, फिर बैंकर की पत्नी ने कहा it is the intense cold that is splitting the tree. जैसा कि आज हम लोग करते हैं ना, उसको वैज्ञानिक कारण देने लगता है, अरे कुछ नहीं, ये बहुत इंटेंस कोल्ड है, बहुत ज़्यादा ठंड है, इसलिए वो पेड़ों को इससे फट रहे हैं, गिर रहे हैं। It is also the cold that has brought the wolves out in such number. और हाँ, ठंड की वजह से ये वैसे ये बात सच भी है, गिदड़ लोग जो वुल्फ्स हैं वो ठंडे में, हम गाँव वगैरह जाते हैं तो वहाँ पर वो बोलते हैं जाड़ों में ज़्यादा करके, तो ये ये कह रही हैं। अब देखो एक, चलिए दो पैराग्राफ तो पैराग्राफ तो है, फिर हम लोग डिस्कशन कर लेंगे। The Baroness eagerly agreed that the cold was responsible. Baroness भी हाँ अग्री हो गई ना, ना भाई अब डर लगने लगेगा तो क्या कहेगा ये है, है ना। तो cold was responsible for these things, it इन चीज़ों के लिए ये ठंडी जिम्मेवार थी। It was the cold the of the open window, ये तो ओपन विंडो का कोल्ड था, too which cause the old है ना फ्रॉइलाइन हार्ट फेलियर, जिसकी वजह से, यानी देखिए उम्र भी चुकी थी, उसका हार्ट फेलियर हो गया था ये कोल्ड की वजह से। But the notice in the newspaper looked very well, लेकिन नोटिस लिखा हुआ था नोटिस में, यानी न्यूज़ था अगले दिन। On December 29 the Castle Cernogratz died. Emily von Cernogratz for many years the valued friend of Baron and Baroness grew well. News में था जो ये जो सरनोग्रेड्स थी, वो जो एमिली थी, है ना, पता नहीं यही। अच्छा ये ये देखिए वही वही लास्ट है कि जो ये जो बैरन बैरनेस के फैमिली में एक वैल्यूड फ्रेंड की तरह, गवर्नेंस की तरह रही है, वो आज 29 दिसंबर को, मैंने कहा ना क्रिसमस का फेस्टिविटीज़ था, तो उसमें जो है मर गई। अच्छा मैं जो कह रहा था कि एक नॉवेल है शेक्सपियर का कि एज you like it, तो क्या है एज you like it का मतलब आप इसे कॉमेडी में समझ लो, चाहे आप इसे ट्रेजेडी समझ लो, तो इसीलिए उन्होंने ऐसा लिखा था कि भाई आपको जैसा लगे, दोनों चीज़ उसमें था। उसी प्रकार से देखिए यहाँ पर क्या है कि वो आ, उसकी मतलब आपको विश्वास लगे तो आप विश्वास कर लो कि सचमुच में वुल्फ फैमिली की थी, आपको नहीं विश्वास हो तो आप चलो कि हाँ भाई एक ठंड की की वजह से ऐसा हुआ था, जो भी हो। चलिए बहुत सारे ऐसे सवाल आपके और भी हो रहे होंगे जो आ, आपको आ, पूछने होंगे या लगता होगा एक दो पॉइंट आपको जो स्टोरीज़ में नहीं है वो सारे पॉइंट्स आपको क्वेश्चन आंसर्स में मिल जाते हैं। मेरा लैपटॉप थोड़ा सा गड़बड़ हो गया था, बहुत जल्दी इसका क्वेश्चन आंसर मैं अपलोड कर दूंगा, उसे आप आई बटन में चेक कर लेंगे और निश्चित रूप से जो है वो डिस्क्रिप्शन में तो मिलेगा ही मिलेगा। तो यहीं पर ये स्टोरी समाप्त होता है। आपको क्या लगता है ये स्टोरी में आप किससे अग्री होंगे? आप जो है इन इनकी बातों से, बैरन की बातों से एग्री होंगे या जो वो स्मिथ थी उसकी बातों से? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।